स्वागत है सभी बच्चों का हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं अश्विनी श्रीवास्तव। उत्तर प्रदेश पुलिस और विभिन्न परीक्षाओं को देखते हुए उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रश्नों पर हमारी चर्चा लगातार चल रही थी। यदि आप नए हैं तो अभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, पूरा वीडियो देखिए, वीडियो लंबा भी हो सकता है, लेकिन ये श्रृंखला हमारी लगातार जारी रहेगी। उत्तर प्रदेश से संबंधित लोकगीत, लोकनृत्य हमने पढ़ा, इसके बाद पार्ट वन पे हमने परिचय पढ़ा, ठीक। आज हम लोग पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश का परिचय भाग दो। क्या क्या प्रश्न ये है, विभिन्न कंपटीशनों में क्या क्या प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। सबसे पहला प्रश्न ये है आपसे पूछेंगे कि उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटें कितनी हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटें अस्सी हैं, ठीक। अब अगर हम इसको बात करें लोकसभा की, ठीक है, तो आप हमेशा ध्यान रखिएगा, लोकसभा की अगर हम बात करें तो लोकसभा अनुच्छेद नंबर अस्सी में है, ठीक है, सॉरी, लोकसभा अनुच्छेद इक्यासी में है। राज्यसभा की हम बात करें तो राज्यसभा अनुच्छेद अस्सी में है, ठीक है। लोकसभा में अस्सी सीटें हैं, जिनमें से अगर कभी यह चर्चा होती है कि एससी के लिए कितनी सीटें आरक्षित रखी गई हैं तो सत्रह है उत्तर प्रदेश लोकसभा में, और एसटी के लिए इसमें से दस सीटें हैं, ठीक है। दूसरी बात आपसे पूछ सकते हैं कि पूरे भारत में सबसे ज़्यादा राज्यसभा की सीटें किस राज्य में हैं, तो जवाब है उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश में कितनी सीटें हैं कुल, तो आप बताइएगा उत्तर प्रदेश में इकतीस सीटें हैं। अनुच्छेद अगर आप बात करेंगे कि अनुच्छेद क्या है, तो उसके लिए एक शब्द आपको याद रखना है, उसके लिए आप एक शब्द याद रखेंगे सरल, ठीक है। संसद पढ़ना बड़ा सरल है, सा का मतलब संसद, रा का मतलब राज्यसभा, ला का मतलब लोकसभा। अनुच्छेद उन्यासी, अनुच्छेद अस्सी और अनुच्छेद इक्यासी, अर्थात अर्थात उन्यासी में संसद है, अस्सी में राज्यसभा है और इक्यासी में लोकसभा है। तो सरल एक शब्द याद रखिएगा, संसद पढ़ना बड़ा सरल है, इससे अनुच्छेद आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा आपसे पूछेंगे कि आप बताइए उत्तर प्रदेश में जो विधायिका है, इस विधायिका के उत्तर प्रदेश में दो सदन हैं, एक को विधानसभा कहते हैं और दूसरे को हम विधान परिषद कहते हैं, जिसमें विधान परिषद एक उच्च सदन है, कभी इस पर भी बात होगी, और विधानसभा निम्न सदन है। बात होती है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा की कुल कितनी सीटें हैं। देखिए ध्यान से, कुल अगर सीटों की हम बात करें तो चार सौ चार सीटें हैं, लेकिन इसको चार सौ तीन प्लस एक का क्या मतलब है, चार सौ तीन सीटें हैं और एक जो सीटें हैं वो एंग्लो इंडियन है, है ना। हालांकि वो अभी समाप्त कर दिया गया है, लेकिन कभी भी अगर आपसे बात होती है कि विधानसभा में कुल कितनी सीटें हैं, तो इन अगर ये और ये दोनों भी रहता तब भी ध्यान रखना है कि चार सौ चार सीटें हैं।
उत्तर प्रदेश में विधानसभा का गठन हुआ था 1921 में। अगर पहले अध्यक्ष की बात की जाए कि विधानसभा के पहले अध्यक्ष उत्तर प्रदेश में कौन है, तो ध्यान रखिएगा पुरुषोत्तम दास टंडन। अनुच्छेद की अगर आप बात करते हैं तो सारी बातें एक ही साथ आप क्लियर करिए कि विधानसभा से अगर विधानसभा से चर्चा होती तो कोई प्रश्न छूटना नहीं चाहिए। विधानसभा किस अनुच्छेद में है तो आप बताइए 170 में है, ठीक। फिर अगला से प्रश्न है कि अगर विधानसभा या विधान परिषद की बात करें तो सब जनसंख्या के आधार पर निर्धारण किए जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न यह है कि सबसे ज़्यादा विधानसभा सीटें कहाँ हैं, तो आप बताइएगा प्रयागराज में, क्योंकि प्रयागराज उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि उत्तर प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या किस जिले की है, ठीक है। अगर वहीं हम सबसे कम सीटें की बात करें तो श्रावस्ती, महोबा और चित्रकूट, तीन ऐसी जगह हैं जहां पर सबसे कम दो सीटें हैं, ठीक है। कमेंट बॉक्स में कुछ एक्स्ट्रा जानकारियां भी आप बताते रहिएगा। श्रावस्ती किस नदी के किनारे है, महोबा किसके लिए बहुत प्रसिद्ध है और चित्रकूट में कौन सी नदी है, ठीक है, इनको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। विधान परिषद की हम लोग बात करते हैं तो आपसे पूछेंगे तो आप बताइए विधान परिषद में कुल सौ सीटें हैं और विधान परिषद का उत्तर प्रदेश में जो गठन हुआ है वो उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ भैया। पहले सभापति की बात करें तो सबसे पहले सभापति कौन थे? चंद्रभाल। फिर आपसे पूछेंगे कि उत्तर प्रदेश में बताइए, आगे चलकर हम बात करेंगे कि विधानसभा से निकल करके ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो विधानसभा का अध्यक्ष भी रहा और आगे चल करके वो मुख्यमंत्री के पद को भी सुशोभित करता है, ठीक है ना। आगे बात कर रहे हैं कि अगला पूछेंगे आपसे कि लोकायुक्त का पद क्या है, ये बैक ईयर में पूछा गया है। लोकायुक्त का जो पद का गठन हुआ है वो 1975 में हुआ है। प्रश्न पूछेंगे कि आप बताओ लोकायुक्त का कार्यकाल उत्तर प्रदेश में कितना होता है, आपको बताना है आठ वर्ष में। पहले लोकायुक्त कौन थे, ठीक है, तो विश्वम्भर दयाल सबसे पहले रहे हैं। उच्च न्यायालय की अगर हम बात करें, ठीक है, तो अठारह में बात होगी कि अठारह में स्थापना हुई है। फिर पूछेंगे कहाँ है इस समय हमारा, तो बताइएगा प्रयागराज में। प्रयागराज में उच्च न्यायालय है। अगर ये भी चर्चा होती है कि आप बताओ कि उच्च न्यायालय जो हमारा है इसकी खंडपीठ कहाँ है, तो खंडपीठ में आप बताइएगा एल के डब्ल्यू हमने लिखा है, लखनऊ इसकी खंडपीठ है। प्रयागराज ऐसा हाई कोर्ट है 160 न्यायाधीश, अर्थात कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा अगर न्यायाधीश कहीं पे हैं तो वो प्रयागराज में है, ठीक है। और क्या बातें आपको ध्यान रखनी है, जब भी कभी बात होती है तो थोड़ा सा नीचे आपको लिख के समझा रहे हैं। अगर आपसे कभी बात होती है कि भारत में अगर चर्चा निकल के आए, आप बताओ भारत में, ठीक है, इस समय हाई कोर्ट कितने हैं, तो आप बताइए भारत में इस समय हाई कोर्ट कितने हैं, तो 25 है। पच्चीसवां कौन सा, अमरावती, ठीक है, 25 हाई कोर्ट है। फिर पूछेंगे भारत में पहला हाई कोर्ट बताइए, तो भारत में पहला हाई कोर्ट के लिए Indian high court act, Indian high court act इंडियन हाई कोर्ट एक्ट 1861 पारित हुआ था और उस समय पर कैनिंग और कैनिंग वायसराय हैं बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता। ठीक है, ये जरूर ध्यान रखिएगा कि भारत में सबसे पहली बार हाई कोर्ट कहाँ खोला गया है, तो 1861 में लॉर्ड कैनिंग के समय खोला गया है बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता में। और इन्हीं के समय में पहली बार 1856 में इन्हीं जगहों पर विश्वविद्यालय की स्थापना ही की गई है। ठीक है, तो ये बातें थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। फिर आपसे पूछेंगे कि आप बताओ उच्च न्यायालय में सबसे पहले, पहले और सबसे पहले भारतीय में, तो सबसे पहले अगर मुख्य न्यायाधीश की बात कर रहे हैं तो एक इंग्लिश व्यक्ति हैं वाल्टर मोरेगन। अगर भारतीय पहले मुख्य न्यायाधीश की बात कर रहे हैं तो जरूर ध्यान रखिएगा कमलाकांत हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, कई बार पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय बताइए, सबसे पहला विश्वविद्यालय इनमें से कौन है, तो अठारह सौ सत्तासी में सबसे पहला विश्वविद्यालय कौन सा है, इलाहाबाद में है। इलाहाबाद किस नदी के किनारे है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो इलाहाबाद सबसे पहला विश्वविद्यालय है। अभी हमने चर्चा की कि ठीक इसी समय पर, यानी कि हमने बात की थी अठारह सौ इकसठ में कैनिंग के समय में, इसी बात को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि ठीक इसी समय पर, ठीक, ठीक इसी समय में, अर्थात कि अठारह सौ छप्पन में ही कैनिंग के समय में ही तीन जगहों पर कलकत्ता, मद्रास और बम्बई, इन तीन जगहों पर अठारह सौ छप्पन में भारत में पहली बार विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। तो ये भी साथ में जानते हुए चलिए, अगर मुख्यमंत्री की बात कर रहे हैं कि सबसे पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है, तो जवाब दीजिएगा सुचेता कृपलानी। कई बार प्रश्न इस तरीके से भी पूछे गए हैं कि इनमें से कौन सी ऐसी महिला थी जो अपने विरोधी पार्टी के अध्यक्ष से विवाहित रहे हैं, तो वो थे सुचेता कृपलानी के पति थे जेबी कृपलानी। संविधान पढ़ेंगे तो भारत के झंडा समिति के अध्यक्ष थे। तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि अगर पहली महिला की हम बात कर रहे हैं तो सुचेता कृपलानी है। महिला राज्यपाल उत्तर प्रदेश की नहीं पूरे भारत में सबसे पहली अगर महिला राज्यपाल की बात कर रहे हैं तो वो सरोजनी नायडू हैं, है ना, इसको ध्यान रखिएगा। मुख्यमंत्री की अगर हम बात करें कि पहले मुख्यमंत्री कौन थे उत्तर प्रदेश के, तो पंडित गोविंद बल्लभ पंत। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि पंडित गोविंद बल्लभ पंत सागर कहाँ पर है।
सबसे बार अगर बात करें कि सबसे ज़्यादा बार अगर कौन रहा है तो आप मायावती की बात करिए। फिर पूछ सकते हैं आपसे कि आप बताइए इनमें से अब तक उत्तर प्रदेश की कुल कितनी महिलाएँ ऐसी हैं जो मुख्यमंत्री के पद पर हैं, तो आप बताइएगा मायावती। वर्तमान में अगर वर्तमान की हम बात करें तो वर्तमान में योगी आदित्यनाथ हैं और योगी आदित्यनाथ का नाम पूछा जाता है, इनका वास्तव में नया नाम है। अजय सिंह बिष्ट उत्तराखंड के रहने वाले हैं। तो सबसे कम उम्र की अगर हम बात करें तो अखिलेश यादव हैं। उप मुख्यमंत्री की अगर हम सबसे पहली बार बात करें तो चौधरी नारायण सिंह हैं। ऐसे चीज़ें जिस पर बहुत कम लोगों का ध्यान जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपको फंसाने की बात चल सकती है। तीन प्रश्न ऐसे हैं, इन पर भी थोड़ा सा ध्यान रखिए। आपसे पूछेंगे ऐसे मुख्यमंत्री आप बताइए जो कि बाद में प्रधानमंत्री बने उत्तर प्रदेश के, तो आप बताइएगा चौधरी चरण सिंह और विश्वनाथ प्रताप दो ऐसे मुख्यमंत्री रहे जो कि बाद में प्रधानमंत्री के पद पर पहुंचे। उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने वाला एकमात्र व्यक्ति कौन थे जिन्होंने दोनों का मुख्यमंत्री का पद संभाला, तो वो थे नारायण दत्त तिवारी। आगे बढ़ते हैं, विधानसभा के अध्यक्ष आपको बताना है, अभी चर्चा हमने की थी। विधानसभा के अध्यक्ष जो बाद में सीएम मुख्यमंत्री के पद पर बने, एक थे बनारसी दास और दूसरे थे श्रीपति मिश्रा। इसके अलावा क्या पूछे जा सकते हैं, उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन कुल कितनी बार लगा? जवाब है दस बार। फिर पूछेंगे उत्तर प्रदेश में पहली बार कब लगा था, तो आप बताइएगा उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर के दौरान उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लगा। राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के अंतर्गत में लगता है? ठीक है, कभी इस पर चर्चा होगी हमारी। केंद्रीय कारागार की बात करें, प्रश्न को बन सकता है बरेली सुरमा नगरी है, कत्थे के लिए बड़ा प्रसिद्ध रहा है। ठीक है, आगे बात करें जमींदारी उन्मूलन से प्रश्न बन सकता है। जमींदारी उन्मूलन कानून 1950 ये कब लागू हुआ है? तो जवाब है उन्नीस सौ बावन में। मंडलों की अगर हम बात करें तो मंडलों में उत्तर प्रदेश में 18 मंडल हैं। इन मंडलों में सबसे बड़े मंडल की अगर आपसे बात की जा रही है तो कानपुर और लखनऊ है। आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि सबसे आखिरी में कौन सा मंडल बना है, और अठारहवां सबसे आखिरी में यानी अठारहवां जो मंडल है वो अलीगढ़ है। ठीक है, ये बातें भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। सबसे छोटा सहारनपुर है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट इस बार के लिए है, ध्यान नहीं आता है। उत्तर प्रदेश में जलवायु क्षेत्रों की संख्या नौ है। पारिस्थितिकी क्षेत्र की अगर बात करें तो पारिस्थितिकी क्षेत्र उत्तर प्रदेश में बीस हैं। जिलों की अगर आपसे बात की जाए, ये ऐसे डाटा हैं जिनको आपको हमेशा याद रखना चाहिए। जिलों की अगर हम बात करें तो पचहत्तर जिले हैं। आर्थिक संभाग अगर आपसे पूछेंगे कि कुल आर्थिक संभाग कितने हैं तो आप बताइएगा पश्चिमी है, पश्चिमी है, पूर्वी है, केंद्रीय है और बुंदेलखंड में। मैप अगर याद होगा आपको, ठीक है, तो ये सब सारी चीज़ें हो सकती हैं। ये कुछ ऐसे हैं उत्तर प्रदेश के परिचय की। ये श्रृंखला लगातार हमारी लगातार जारी रहेगी अगली क्लास में कि उत्तर प्रदेश से संबंधित क्या महत्वपूर्ण जो प्रश्न है, परिचय खत्म हो चुका है, क्या है, क्या क्या प्रश्न भौगोलिक स्थितियां से पूछे जा सकते हैं, क्या खनिज से संबंधित प्रश्न, अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो श्रृंखला है हमारी ये लगातार जारी रहेगी। ठीक है, सारे लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर किसी पार्ट पे आपको लगता है कि वीडियो हमको बनाना चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, उस पर बहुत जल्द ही हम लोग वीडियो बनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।